हेलो दोस्तों, जय माता दी आप सभी को। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग मस्त और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आप सभी को पता है कि हमारी पंद्रह से सोलह दिन, मतलब अठारह दिन, सत सोलह सत्रह दिन हो गए हैं, अभी तक सफ़ेद मूसली के बारे में एक भी Video नहीं आई है, एक भी Video अपलोड नहीं की है हमने। तो आप लोग शायद हो सकता है कि परेशान हो, क्या प्रॉब्लम है, क्यों Video अपलोड नहीं कर रहे, क्योंकि अभी तो छिलाई का समय आने वाला है, ठीक है। और काफ़ी सारे हमारे Video का वेट कर रहे होंगे कि किस लिए छिलाई मतलब अपडेट नहीं कर रहे हैं कि अब हमको छिलाई करना है, हम कैसे आगे का प्रोसेस स्टार्ट करें। तो दोस्तों आज उसी के लिए हमने आपको ये Video बनाने की कोशिश की है, ठीक है। आगे हम बताते हैं कि हमारे साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम तो पहले से चल रही थी, लेकिन अचानक फिर 25 तारीख को प्रॉब्लम आ गई है। आगे Video में बने रहें। अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ठीक है, और Video को लाइक करें। तो दोस्तों Video ना आने का कारण ये है कि आपको पता होगा कि 11 जून को हमारे मम्मी papa का एक्सीडेंट हुआ था और उस एक्सीडेंट में हमारी मम्मी को बहुत घातक चोट आई थी पैर में और पैर भी टूट गया था। तो पहले हम गया बाईस से पच्चीस दिन hospital में थे मम्मी के लिए, फिर बाद में मम्मी घर पे हैं अभी। बाद में फिर 25 सितंबर को की रात में papa को जो एक्सीडेंट में चेस्ट में ठोकर आई थी तो उनका ट्रीटमेंट तो चालू था। ट्रीटमेंट चालू होने के बाद भी 25 की रात को अचानक से एकदम श्वास लेने में तकलीफ़ हुई और एकदम घुटन चालू हो गया। तो मैंने तुरंत के तुरंत मतलब एम्बुलेंस बुला के और सीधा hospital लेके आया और 26 तारीख से यहाँ झांसी महारानी लक्ष्मी लक्ष्मीबाई hospital में मैं Admit हैं papa, और पूरे 16 दिन हो गए हैं आज, जिसमें ICU Ventilator पे हैं, अभी तक कोई सुधार नहीं है दोस्तों। तो आप लोग माता रानी से दुआ करें कि humare papa जल्दी ठीक हो जाएं और जल्दी जैसे ही ठीक होंगे वैसे ही हम घर पे जाएंगे। और घर पे जाने के बाद फिर छिलाई का समय आ रहा है, तो छिलाई की आप लोग को जल्दी से जल्दी मैं Video अपलोड कर सकूं कि, कि छिलाई किस तरीके से इसको करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो यही कारण था कि हम अभी भी hospital में ही हैं दोस्तों। देखिए नहाने आए थे यहाँ पे, मतलब एक नल है, ये hospital ही है, ठीक है। पीछे बैकग्राउंड देख रहे थे hospital है, ये नया hospital बन रहा है। हालांकि humare papa पुराना जो hospital अभी था, मतलब महारानी लक्ष्मी मतलब M L B hospital Jhansi, तो उसमें Admit हैं ICU में, ठीक है। तो वहीं पे हैं और हम पंद्रह दिन सोलह दिन हो गए यहीं पे हैं papa के साथ में, वो भी अकेले हैं क्योंकि मम्मी की घर पे पट्टी मट्टी करनी होती है तो भाई वहाँ पे छोटे भाई हैं, नहीं तो और कोई साथ में आ जाता, ठीक है। और बाकी जो रिलेशन वाले हैं उनको सब खेती बाड़ी का काम है तो वो कोई साथ में नहीं है मेरे, मैं अकेला हूँ दोस्तों पंद्रह दिन से और सोलह दिन होने वाले हैं। तो इसी वजह से हम Video कोई भी अपलोड नहीं कर पाए। लेकिन हमने आज सोचा, बहुत विचार बनाया कि चलो काफ़ी दोस्त हमारे किसान भाई इंतज़ार कर रहे होंगे कि क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से Video नहीं आ रही है, ठीक है ना। तो आप लोग माता रानी से दुआ करें कि जल्दी से जल्दी humare papa स्वस्थ हो जाएं और घर पे जाएं, जिससे हम फिर आप लोगों के लिए आगे का छिलाई का प्रोसेस आके आने वाले Video अपलोड कर सकें, बना सकें, ठीक है दोस्तों। तो हम इसीलिए आज आप लोग के सामने आए वीडियो में बहुत दुख हो रहा है, तकलीफ हो रहा है कि हमारा चार महीने से पूरा दिन hospital में ही जा रहा है। आधा बीमार तो मैं भी पड़ गया हूँ दोस्तों, ठीक है? और पैसे का तो पता नहीं कितना खर्च हो रहा है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, और वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, और सपोर्ट दोस्तों ज़रूर करें, मैं आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है, ठीक है दोस्तों। और हो सके तो आप लोग थोड़ी सी अपनी अपनी हेल्प मदद कर दीजिए हमारी, कोई मतलब डिमांड नहीं है, जितना आपकी स्वेच्छा से हो सकता है, क्योंकि हमारा बहुत पैसा खर्च हो चुका है दोस्तों। अब हम मजबूर हो गए, हमारे पास पैसा कुछ भी नहीं है, इधर उधर से मांग के काम चला रहे हैं दोस्तों। और अभी पता नहीं अभी तक papa कितने दिन और ICU में रहेंगे। आप लोग को तो पता ही है कि ICU में कितना चार्ज लगता है, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को राम राम, सीताराम, जय माता दी।